Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे how to create PSD mockups in Photoshop. तो बेसिकली मॉकअप यूज होता है किसी भी तरह के डिजाइन्स या फिर आर्ट वर्क को प्रेजेंट करने के लिए, जिसको आप यूज करके एक रियलिस्टिक इमेजिनेशन अपने व्यूअर्स और क्लाइंट्स को शो कर सकते हो। अगर आप एक माइक्रो स्टॉकर हो तो आप इसको एज अ एसेट्स सेल भी कर सकते हो फ्री पिक पर। तो आज हम जो सीखेंगे वो है एक बिलबोर्ड का मॉकअप जो वर्टिकल ओरिएंटेशन में रहेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। तो इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले, और इस तरह की इमेज आपको कहाँ पर मिलेगा, कमर्शियल फ्री जो वेबसाइट्स हैं तो वहाँ पर अगर आप सर्च करोगे तो ये देखिए, आप यहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हो। और भी दूसरे वेबसाइट्स हैं, या फिर आप गूगल पर सर्च कर सकते हो, जैसे कि अनस्प्लैश हो गया। तो ये सारे कमर्शियल फ्री रहता है। देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। इसको आप कस्टमाइज करके इसको PSD में कन्वर्ट कर सकते हो। इस इमेज को AI से जनरेट किया है। तो बेसिकली जो व्हाइट वाला पार्ट है वो है हमारा प्लेस होल्डर डिजाइन का। तो इसको किस तरह से हम एडिटेबल मॉकअप बनाएंगे PSD में, चलिए जानते हैं। सबसे पहले जिस डिजाइन या जिस भी आर्टवर्क के लिए आप मॉकअप बना रहे हो उसका डायमेंशन आपको पता होना चाहिए। उसमें परफेक्टली आप साइज को एडजस्ट कर सकते हो, आपको बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो जो आर्टवर्क का साइज है उस साइज को यूज करके हमें एक शेप क्रिएट करना होगा। तो मैं यहाँ से रेक्टेंगल टूल को यूज करूंगा। सिंपली डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो मेरा डिज़ाइन का साइज है उस साइज को इनपुट करेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे। तो हमारे पास एक शेप आ चुका है। अब हमें इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट पर क्लिक करना है। अब इसका थोड़ा ओपेसिटी हम कम कर लेंगे और कंट्रोल टी प्रेस करके राइट क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर डिस्टोर्ट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। अब थोड़ा जूम करके हर एक कॉर्नर को सिलेक्ट करके ड्रैग करेंगे और जो प्लेस होल्डर है उसके हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे चारों साइड से। तो जब ये अच्छे से हो जाए तो एक बार जूम करके देखेंगे कहीं पर छूट तो नहीं गया या फिर वाइट वाला पार्ट दिख रहा है। तो अगर वो दिख रहा है तो उसको ठीक से एडजस्ट कर लेंगे। अब इसका ओपेसिटी नॉर्मल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक नया डॉक्यूमेंट में ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें जो डिज़ाइन दिखाना है उसको प्लेस करना है। तो मेरे पास ऑलरेडी एक है, तो मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसका साइज एडजस्ट कर लूँगा ऐसे। उसके बाद कंट्रोल एस करके इसको सेव करेंगे। फिर इस डॉक्यूमेंट को क्लोज कर देंगे और बूम, ये हमारा मॉकअप रेडी हो गया।
और अगर आप चाहो तो इसमें थोड़ा माइनर चेंजेस करके इसको और भी परफेक्टली एडजस्ट कर सकते हो। लाइक यहाँ पर थोड़ा मेरा वाइट वाला पार्ट दिख रहा है तो उसको मैं वॉप टूल को यूज़ करके हाइड कर दूंगा। तो जब ये परफेक्टली सेट हो जाए उसके बाद हमें इस लेयर का नाम चेंज कर देना है, जैसे कि अगर कोई भी यूज़ करना चाहे तो उसको समझ आए, ठीक है। तो कोई भी अगर इसको फर्स्ट डाउनलोड करके यूज़ करना चाहेगा तो यहाँ पर उसको समझ आएगा कि यहाँ पर डबल क्लिक करना है। तो जैसे ही डबल क्लिक करेगा तो उसके बाद ये वाला डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें लिख देना है प्लेस your design और इस रेक्टेंगल को हम डिलीट कर देंगे। फिर इसको और एक बार कंट्रोल एस करके सेव कर लेंगे और हमारा mockup रेडी हो चुका है। ये एडिटेबल भी है और कस्टमाइज भी कर सकता है अगर कोई चाहे तो। अगर आप चाहो तो इसमें थोड़ा लाइट भी एडजस्ट कर सकते हो लेवल एडजस्टमेंट का टूल को यूज़ करके। जैसे आपको थोड़ा वाइब्रेंट करना है, थोड़ा शैडो को इंक्रीज करना है इस तरह से। और इस फाइल को ऐसे ही रहने देना है, इसको कुछ नहीं करना है। फिर इसको आप सेव एज PSD में सेव करने के बाद इसको एक्सपोर्ट करके एक्सपोर्ट एज पर JPG format पर भी इसका जो प्रीव्यू फाइल होता है फ्री पिक के लिए आप उसको एक्सपोर्ट करके रेडी कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया है। तो अभी ये रेडी है पूरा फ्री पिक कंट्रीब्यूटर में अपलोड होने के लिए। मैंने अभी इसको अपलोड किया भी है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, ये पब्लिश भी हो चुका है। ये देखिए डेट 28 अक्टूबर, ये देखिए। तो गाइस ये था एक शॉर्ट या quick tutorial how to create PSD mockup for Freepik. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आगे इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियोस मैं लाता रहूँगा, like related to designs, tutorials and jobs और अर्निंग्स। एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।